मेरे प्यारे स्टूडेंट सभी का हमारे चैनल फिटर फिटर में बहुत-बहुत स्वागत है आज मैंने जो कोशन बनाए हैं वो all-in-one बनाए हैं all-in-one का मतलब मैंने इस वीडियो में ITI थेयोरी के कोशन में भी मैंने डाले हैं मैट्स के कोशन भी डाले हैं science के भी डाले हैं, reading के भी डाले हैं, hindi के भी डाले हैं तो ये बनाने का मेरा मकसद क्या है इन सारे कोशन को बनाने का मकसद है ये ITI थेयोरी भी है, math भी है, science भी ये सारी चीज़ों मैं बोल रहा हूँ इसको एक खटा मैंने एक paper में बनाया है क्यों? क्योंकि जो भी हमारे next exam होने वाले हैं उन सब exam में ये सारी चीज़े आती हैं तो मैंने एक बिल्कुल paper type एक test बनाया है जिस तरीके से हमारे exam में paper होता है तो आप हमारे पूरे वीडियो को देखिए और किस तरीके से exam में कोशन आते होने समझिए हम वीडियो start करते है पहला question हमारा है building में root gap क्यों दिया जाता है जो हमारी building होती है उसमें root gap क्यों दिया जाता है तो पहले मैं answer बता देता हूँ कि जो हमारा root gap दिया जाता है और root gap को कैसे समझेगी हम तो इस तरीके से मैं एक plate बना देता हूँ और एक plate में इधर बना देता हूँ इन दो plate को जोड़ना था हमें जैसे मां लीजे ए प्लेट है और ये बी plate है तो इन दोनों plate को जोड़ना था तो हमने इन plate को सटा कर नहीं रखा इनके बीच में एक gap दिया है देखे बीच में ये gap है जहां जहां में लहर बना रहा हूँ एक gap है इस gap को हम root gap कहते है root gap जो दिया है तो इससे क्या होगा जहां हम इसमें building करेंगे तो हमारा building का material जो है पूरे में इधर दर बहर जाएगा जब इसके बीच में building material बहर जाएगा तो हमारी दोनों सीटें first और second दोनों सीटें जुड़ जाएगी यदि हम इन सीटों को सटा कर रख दे तो सटा कर रखने से क्या दिक्कत होगी कि जैसे मान लिए कोई एक सीट और दो सीट हमने सटा दी तो सटा नहीं से हमारा लोहा जो होगा जो इलेक्टोर से लोहा आएगा वो सीट के ऊपर ऊपर जम जाएगा अंदर तक नहीं जाएगा तो रूट गेप जो दिया जाता है वो दिया जाता है पैनी ट्रेशन करने के लिए पिगले हुए लोहे को भरने के लिए तो इसका थार्ड आंसर राइट आंसर हो जाएगा पैनी ट्रेशन के लिए तो जब भी हम दो सीटो को बेल्ड करते है तो उनकी बीच में गेप देते हैं उसे रूट गेप कहते हैं लेकिन कोशन ही उड़ता है कि हमें रूट गेप कितना देना चाहिए तो साधान कार के लिए हमारा जो रूट गेप होता है वो 3 से 4 mm रूट गेप होता है तो यह आपको कोशन समझ में आ गया होगा और कभी भी जो कोशन हम करेंगे तो कोशन में आप क्यों करके जरूर समझिए यह क्यों दिया जाता है जैसे अभी मैं next question करने वाला हूँ तो जैसे ही कोई इसमें ऐसा question आएगा तो मैं उसको बताऊँगा कि इस तरीके से अपन को याद करके इसको रखना है दूसरा question है चित्र में कौन सा दोस है ये दो चित्र में दो एरो लगे हुए दिख रहे हैं ये केरो ऊपर दिख रहा है और ये केरो इदर नीचे दिख रहा है तो इसमें छोटी-छोटी-छोटी point by point दिख रहे हैं इसका मतलब है कि जह हम electrode से welding कर रहे थे तो हमारा electrode का कुछ लोहा छटा करके इधर-इधर पर क्या हो गया है हमारे job की सता पर लग गया है तो इसे हम क्या कहते हैं तो इसका answer में बता देता हूँ इसे हम spatter कहते हैं तो इसका first answer right answer हो जाएगा दूसरे नमबर पर porosity है ये porosity नहीं होगी undercut है undercut नहीं होगा और overlap भी नहीं होगा अब spattering क्यों हो जाती है spattering हमारी हो जाती है जह हम asud यानि कि जो हमारा flask होता है सही flask का हम जब ओपयोग नहीं करते हैं तो हमारा जो लोहा होता है पिखला हुए लोहा छटा करके इसके उपर जम जाता है तो spattering का मतला होता छोटे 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 लोही को छटा कर जोपी सतय पर जम जाना अब मैं आगे question बढ़ता हूँ तीसरा question है होज protector में कौन सा बालव होता है जो मैंने पिछले दिनों जो वीडियो अपलोट किया है उसमें मैंने एक होज protector के बारे में जिक्र किया था जो हमारा पुराना वीडियो है तो आप चाहें तो हमारा पुराना वीडियो देख सकते हैं हम इस वीडियो की description में जो जो हम वीडियो अपलोट करते हैं उनके जो अच्छे वीडियो हैं अच्छे question जिसमें हैं इस type के तो उनके मैं link एड़ कर दूँगा लेकिन कभी कवार क्या होता है यह आग हमारे टौच से बाहर न जलके टौच के अंदर जलने लगती है जब यह हमारे आग टौच के अंदर जलने लगती है तो इससे हमारे आग का और अंदर जाने का खतरा रहता है तो इसमें क्या होता है हमारे जो pipe जहां जुड़े रहते हैं दो pipe उन pipe के पास ये hoj protector लगा होता उसे क्या होता है gas तो बाहर आ सकती है लेकिन आग अंदर नहीं जा सकती है यानि कि एक तरफा हमारा gas जाएगी लेकिन reverse नहीं आएगी और इस तरीके का जो समझ सकते हो non return का मतलब होता है जो return ना सके उसे बोलती है non return वाल उसका third answer right answer हो जाएगा next question C2H2 plus O2 यह एक reaction लिखा हुगा है C2H2 अब C2H2 का formula में पुराने वीडियो में बता चुका हूँ यह acylene का सूत्र होता है O2 जो होता है oxygen का सूत्र होता है तो इस reaction को हमें पूरा करना है यह आप लोगों को थोड़ा difficult लग रहा होगा क्योंकि आईटाई वाले बच्चे जो होते हैं थोड़ा सा कठीन पॉइंटों से दूर भागते हैं लेकिन हमें कठीन पॉइंटों से दूर नहीं भागना है जितना आप दूर भागोगे उतना आप पीछे होते जाओगे आपको दूर नहीं भागना है आपको डट कर सामना करना है और पढ़ना है आप जरूर सफल होंगे तो मैं एक लेक्षन को पूरा करता हूँ C2, H2, प्लास O2 यह दोनों जुड़ेंगी हमारी जब यह दोनों जुड़ेंगी तो हमारे डेक्षन पूरी होगी कुछ लोगे सोच रहे होंगे कि भाई मैं तो केमिस्टी से बहुत डरता हूँ पर दोस्त केमिस्टी से डरने की जरूरत नहीं है बहुत ही सरल होती ही केमि carbon monoxide को कहते हैं CO तो देखिए इसमें यह C है आंगे नमबर पे C दिया है और O दिया है तो यह C2 और O2 मिलके CO बना देंगे तो देखो C के 2 है O के 2 है तो दो आंगे लग जाएगा तो 2CO हो जाएगा वो जो H2 है यह हमारा H2 जो है गैस बाहर निकल जाएगी तो यह reaction पूरी हो गई है 2CO प्लस H2 अब 2CO नहीं लिखा है तो हम यह जो reaction बताए हैं यह हम आपको संतुलित करके reaction बता दिये हैं तो यह 2 चाह हैं यह संतुलित करके बता आ तो कभी कमार ऐसा भी हो सकता है कि reaction पूर लिक कि आ जाएगा एक जाम में तो आपको संतुलित करना पड़े और हाईडोजन गैस भी बनेगी नेक्स कोश्चन न्यूटल फ्लैम में एसेडलीन और अक्सियन का अनुपात क्या होता है? अब मैं तीन फ्ले में बता देता हूँ एक होती ही न्यूटल फ्लेम एक होती ही ऑक्सिडाइजिंग प्लेम एक होती ही कालो राइजिंग फ्लेम तो सबसे पहले हम न्यूटल वाले पे बात कहते हैं न्यूटल का मतलब होते हैं कोई किसी का नहीं साथ में दो कोशन और बता देता हूँ Oxidizing Flam और Carboring Oxidizing Flam जो है Oxygen की पार्टी में आ गया है तो Oxygen की पार्टी में आ जाएगा तो Acidline की मात्रा हमारी कम हो जाएगी Oxygen की मात्रा बढ़ जाएगी तो एक अनपाद दो हो जाएगा Acidline एक रेशियो में रहेगा और Oxygen दो रेशियो में रहेगा अब मैं Carboring बता देता हूँ Carboring यह है कार्वन की पार्टी में आ गया Carboring तो इसमें Acidline में कार्वन रहता है तो Acidline की मात्रा दो हो जाएगी और Oxygen की मात्रा एक हो जाएगी लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखने वाली है अभी मैंने एक कुश्चन में जो लिखा है वो Acidline आँगे लिखा है Oxygen पीछे लिखा है तो ध्यान रखना इसमें इस बाले में Oxygen में Oxygen में यदि हम Oxygen आँगे लिख देंगे और Acidline पीछे लिख देंगे तावे के लिए किस फ्लेम का उप्योग करते हैं तो एक कुश्चन आपको याद रखना पड़ेगा मैं बता देता हूँ तावा जो होता है हमारा उसके लिए हम करते हैं नीटरल कारोराईजिंग का तो हम करेंगे नहीं Oxygen बता नीटरल तो इसके लिए जो नीटरल फ्लेम का उप्योग करते हैं तो हमारा First Answer Right Answer हो जाएगा Next Question सबसे अधिक कार्बन किस फ्लेम में होता है इसको आपको मैं बहुत अच्छे से बता दूगा सबसे अधिक कार्बन कार्बन का मतलब होता है धुगा निकलना काले रंगा तो आपको मालूम है कि अभी अभी मैंने बताया था अक्सीडाइजिंग फ्लेम कार्बोराइजिंग फ्लेम और नीटरल फ्लेम नीटरल फ्लेम में ऑक्सीजन और एसलीन दोनों की मात्रा बराबर है तो इसमें कोई धुगा का होने का चांस ही नहीं बनता है अब हमारा बचा कार्बोराइजिंग और ऑक्सीडाइजिंग ऑक्सीडाइजिंग में हमारा ऑक्सीजन अधिक होता है तो हमारा इनन बहुत अच्छे से जल जाता है तो इसमें भी carbon नहीं बनेगा लेकिन carbon rising flame में जो होता है इसमें हमारा इनन अधिक होता है oxygen कम मिलती है तो इससे हमारा जो इनन अच्छे से नहीं जल पाता है तो धुआ छोड़ छोड़ के जलता है और आप किसे समझोगी आप carbon rising का जो हमारा उच्छानर हो रहा वो का से हो रहा carbon rising का से carbon भी का से इसलिए इसका answer हो जाएगा carbon rising तो second answer right answer हो जाएगा next question bridging का flask है bridging जो हम करते हैं तो इसके लिए हम किस flask का उपर्योग करते हैं तो पहले हम बताएंगे plus plus की एक ऐसा मटेल होता है जो हमारे पिगले हुई लोहे में पाई जाने वाली असुद्धियों को अलग कर दिता है जो ऊपर तेर किया जाती है और पपड़ी के रूप में जम जाती है तो उसको हम हटा देते हैं यानि कि उल मिलाके लोहे को साप करने के लिए हम plus का उप्योब करते है तो ब्रेजिंग में हम बोरेक्स का फ्लस का उप्योब करते है तो first answer right answer है इसकी भी ट्रिक बना सकते है B से ब्रेजिंग, B से बोरेक्स तो दोनो B और B, और B हो गया अब B भी, अब B भी को बोली है आप अपने तरीके से B से ब्रेजिंग और B से बोरेक्स next question हम करते है low pressure और high pressure किस गैस पर निर्वर करते हैं इस question में बहुत से लोग confusion में रहते है low pressure and high pressure depend in which gases यानि low pressure और high pressure किस गैस पर depend करते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारी torch में जो दो gas है यूज होती है वो होती है C2, H2 और O2 इसमें जो हमारा pressure, low pressure और high pressure होता है वो हमारा देखिए इसमें oxygen तो हमीशा cylinder से आती है oxygen gas हमीशा किस में भरी जाती है cylinder में और cylinder में जो gas भरी जाती है उसका pressure अधिक होता है हमीशा अधिक रहता है लेकिन acylene एक gas जो होती है जो cylinder में भरी जाती है एक gas वो होती है जिसको हम खुद बनाते हैं किसके दोरा बनाते है calcium carbide के पत्थर पर calcium carbide का सूत में लिख देता हूँ CAC2 calcium carbide का जो पत्थर होता है इसके पानी डाला जाता है तो इसकी जो calcium carbide के जो आरा जो हम किर्तिम बिदी से जो acylene gas बनाते हैं उसमें pressure इतना ज़्यादा नहीं होता है लेकिन जो cylinder में आती उसमें pressure होता है यानि कि हमारे पास acylene gas जो है वो दोनों option एबिलेबल है अधिक pressure में लेना है तो हम cylinder से ले लेंगे acylene को कम pressure पर लेना है तो हम acylene को खुद बना लेंगे यानि कि pressure कम और ज़्यादा किस के द्वारा हो रहा acylene के द्वारा हो रहा इसलिए हमारा first answer सही answer हो जाएगा कि low pressure औ high pressure किस पर depend करता है acylene gas पर ने बन करता है क्योंकि oxygen तो हमेंसा high pressure पर आती है cylinder से आती है कभी हम oxygen को खुद नहीं बना सकते है तो यह answer जो है first answer right answer होगा कई दोस्टों को क्या है इसमें दिक्कत हो रहा होगा कि English है Hindi है क्या है इसमें परिशान मत होईए क्योंकि हम Hindi में low pressure पर रहे हैं English में low pressure पर रहे हैं Hindi में high pressure पर रहे हैं English में high pressure पर रहे हैं तो ऐसा कोई tension मत लीजिए और कोई बहुत एकदम दिमाग में pressure मत दीजिए आप अच्छे से समझेए कोसिस कीजिए आप अच्छे से समझोगे तो आप किसी भी मंजिल को पा सकते हैं कुछ लोग Hindi को देखकर घबरा जाते हैं कुछ लोग English को देखकर घबरा जाते हैं इस tension को आप भूलिए और कोईस कीजिए कोईस करने वालों की कभी हार नहीं होती है Next question हम करते हैं 10. सबसे लंबी जौला किस flame की निकलती है जौला आप जानते हो जौला किसे कहते हैं जौला मतलब जौला मुखी आपने सुना होगा जौला का मतलब होता आग यह torch हम बना देते हैं जैसे हमने एक पहले नमबर पर torch बना दी torch का मुए बना रहा है हम गर्दन दूसरे तीसे नमबर पर तो इसमें इस तरीके से आग निकलती है, इस तरीके से जलती हुई, तीन फ्लैम में बना देता हूँ, तो इसमें जो हमारी आग जितने जल्दी जल जाती है, उसकी फ्लैम उतनी छोटी होती है, अब जल्दी कैसे जलेगी, जिसमें ऑक्षियन सबसे जादा होगी, वो फ्लैम सबसे जल्दी जल जाएगी क्यों जल जाएगी क्यों करना है आपको क्यों जल जाएगी क्योंकि उसमें जलाने के लिए ऑक्षियन मिल जाएगी ऑक्षियन से क्या होगा क्योंकि हमने कक्षा 6-7-8 में या छोटी किलास हमें पढ़ा है कि ऑक्षियन आपको जलाती है तो जितन पीले चुटाम को पीले पिकिता रावी है व सबसे नमर पे बनाई है ये नीटॉल । प्लेम की है, जो तींसे नमर पे बनाई हो कcha सड़ूरीं हो तैंसीी तो, इनलम की हुता है की बइंस सबसे λाल रंग किसका होता है सबसे अधिक पीला rंग तो मैं 3 फ्लेम फिर से बना देता हूँ 1 प्लेम, 2 फ्लेम और ये 3 फ्लेम, 3 जौला मैंने बना दी जो सबसे जली जलेगी वो oxidizing plans जो तोड़ा ओर देरी में जलेगी वो neutral flame जो सबसे देरी में जलेगी वो carbonizing flame इसमें oxygen सबसे ज़्यादा है तो जो जितने अच्छे से जलता है उसका रंग उतना light होता है तो हलका blue-ish white रंग जो होगा पहले बाले का होगा blue-ish white दूसे वाले का होगा जो होगा इसका हलका blue-ish होगा तीसे वाली का होगा वो yellow-ish होगा यानि कि जो सबसे यानि कि जो सबसे परेशानी में जलेगी उसका रंग पीला होगा तो पीला यानि डार्क रंग होगा तो हमारा carbonizing answer right answer होगा अब इसको मैं एक example से समझाना चाहता हूँ जैसे आप लोगोंने एक देखा होगा कि एक gas stove होता है और एक हमारी lantern होती है तो lantern जो रहती है हमारी जो हम पहले समय में lantern में मिट्टी का तेल भर कर पड़ते थे तो उस lantern जो जलती थी तो मिट्टी का तेल भर के एक बाती डाल देती थे तो जब वो जलती थी तो पीले रंकी जलती थी पीले रंकी क्यों जलती थी क्यों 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 उसमें कहीं से oxygen का प्रेशन नहीं रहता था तो वो oxygen कहां से लेती थी वो oxygen बाताबण से लेती थी हमारे बाताबण में oxygen है क्या हां बाताबण में हमारे बाताबण में oxygen है कि परसेंट 21% तो वो 21% ऑक्षियन लेती थी जलती थी पीले रंग की क्योंकि उसमें ऑक्षियन प्रेसर से नहीं जाती थी लेकिन आपने इस टोग देखा होगा जिसमें पंप रहता उस पंप से हम हवा भरते हैं आप सभी लोगों ने देखा होगा और आप लोगों ने नहीं लोग पढ़ने गए या बड़े भाही लोग पढ़ने गए तो वो ग्यष boiler लेके जाते थे और उसमें मिठी का तेल भरके वो पंप से हवा भरके रोटियों को पकाते थे तो उसमें जो हम जितना अच्छा वा भरेंगे तो हमारा ग्यास इस टोग उतना सफेद रंग का जल तरीके से यदि हमारे पेड़ों को अच्छे से हावा मिलेगी तो एकदम खिलते हुए पेड़ों बोकते हैं एक तरीके से फिलेम एक तरफ से हमारी फिलेम आती है जिए आग कहते हैं आग इस तरीके से आती है तो यह पिगल के तो इसको लगवाद 30 से 40 डिग्री पर रखा जाता है ब्रेजिंग रॉट को यह आप याद कीजिए यह जॉब की सताय से जो जुकी हुई रहती है यह को मैं वीडियो के मादध हम से ट्रिक बताना चाहता हूँ तो ध्यान रखिए लेफ्ट वार्ड यह दो सब दियात करिए लेफ्ट वार्ड लेफ्ट का मतलब होता है लेफ्ट का मतलब वाया और राइट का मतलब दाया लेकिन लेफ्ट वार्ड इसमें बार्ड लिखा लेफ्ट वर्ड वर्ड का मतला होता है जो हमारे महले रहते हैं लेफ्ट वर्ड मतला हम लेफ्ट की तरफ महले में जा रहे हैं तो हमारी वेल्डिंग जब लेफ्ट की तरफ महले में हम जा रहे हैं तो कहां से चलोगे भाई तो हम राइट से चलेंगे तो हम लेफ्ट के महले में पहुंच जाएंगे तो इसको बोलते हैं left bird welding यदि इसमें लखाओ right bird welding तो हम right की तरफ जा रहे हैं तो right की तरफ कैसे जा रहे हैं left से right की तरफ जा रहे हैं तो यह सारी welding में इस तरीके से trick से आप याद रखेंगे next question ब्रेजिंग torch की neck बनी होती है जो हमरी ब्रेजिंग torch होती है इस तरीके से रहती है वो क्योंकि उसमें इस तरीके से आँगे से आग निकलती है इस तरफ से जलती हुई तो इसका जो गर्दन होता है इसे neck कहते हैं 120 degree के corner बनाई जाती है तो इसका fourth answer right answer हो जाएगा लेकिन इसका अगर neck का corner ना पूँचके इसको job की सताए के साथ corner पूचा जाएगा तो इसका देखे कितना degree corner होगा तो उपर का corner जब 120 हो जाएगा तो नीचे का corner जो हो जाएगा वो 60 degree हो जाएगा यह आपको मालूम है कहां से मालूम है हम बता देते हैं डिल का लेप एंगल 69 degree होता है तो हमारा जो डिल ग्रांडिंगेज होता है उसका corner 121 होता है क्यों आता है क्योंकि 180 मैंसे हम 69 घटा देते हैं तो यहां भी हमारा जो नेक का कौण 120 है, तो हमें नीचे वाला कौण इधर का चाहिए, तो 180 मैसे हम 120 गटा देंगे, तो हमारा नीचे का 60 डिग्री कौण आ जाएगा, लेकिन 60 कब लगाना है, जोब की सतय के साथ कौण बनाता है, और 120 कब लगाना है, नेक का एंगल कितना हो नेक्स कॉच्चन, ओक्सीजन कटाई टोच की नेक बनी होती, अभी मैंने बताया था ब्रेजिग टोच की, अब मैं बता रहा हूँ ऑक्सीजन कटिंग टोच, जिसमें ओक्सीजन का प्रेसर दे करके, हम लोही को काटते है, बहुत मोटा से मोटा लोहा काट सकते हैं, तो हम fusion में रहते हैं तो oxygen cutting torch किते degree में होती है 90 degree और नीचे कौन भी 90 बनाएगी क्यों बनाएगी 90 कौन क्योंकि जब उपर 90 बनेगा ये एंगल उपर वाला एंगल 90 degree होगा तो नीचे वाला एंगल भी कितना degree होगा 90 degree होगा क्योंकि 180 में से गटाओगे तो नपर ही बचेगा next question pre heating में किस flame का उपयोग करते हैं जब किसी job को काटना होता है यानि माल लीजा हमें तरबीच से इसको काटना है तो पहले हम flame को set करते हैं इसके उपर job को गरम करने के लिए job को जब गरम किया जाता है तो गरम करने के लिए हम oxygen का उपयोग नहीं करते हैं, हम गरम करने के लिए preheating flame का उपयोग करते हैं तो ये question भी तैयार हो गया, कि job को cutting करने के पहले, जो हम job को heat किया जाता है, तो उसे क्या कहते हैं उसे हम preheating कहते हैं, जैसे जिस प्रकार से आपके board की exam के पहले एक exam होता है, जैसे हम pre-board का मतलब होता है next board का एक exam देने के लिए जो हम तैयारी कर रहे हैं, उसे pre-board कहा जाता है, तो हम cutting करने के पहले जो heating कहते हैं, उसे हम preheating कहते हैं, तो आप सब्दों को समझे, जब तक आप सब्दों पर command नहीं बनाओगे, आप theory पर command नहीं बना सकते हैं, pre-heating pre को अलग कर दो, heating को अलग कर दो, मतलब main heating के पहले जो heating होते हैं, तो इसमें जो हम flame का यूज करते हैं, उसमें neutral flame का यूज करते हैं, न्यूटल flame का यूज, इसलिए करते हैं क्योंकि neutral flame किसी को support कुछ नहीं करता है यानि कि यह जोब में किसी भी प्रकार की विक्रती या खराबी उत्पन नहीं करता है जब जिया हमारा जॉब उस जगाए पर जिस जगाए पे हम्मरी टॉर्च से गरम करते हैं तो गरम हो जाता है पिर इसके वारे लीवर को दबा करके हम oxygen का pressure देते हैं तो हमारा oxygen काटना start कर जाता है दीरे दीरे हम torch को आंगे बढ़ाते हैं दीरे दीरे torch को हम आंगे बढ़ाते हैं तो हमारा pre-eating भी होता जाता है और oxygen से कटता हुआ चला जाता है लेकिन torch को बहुत जल्दी से आगे नहीं बढ़ाना है 17 question एक nozzle का नाम बता हुआ इस nozzle का हमें नाम बताना है अभी-अभी मैंने एक cutting torch बताई है तो cutting torch का जो आंगे कम होता है वो इस तरीके करायता है जिस तरीके से गोल में बना हुआ है इसका जो beach का hole होँए देखो मैं एर उसे बता देता हूँ यह beach का hole होता है O2 O2 अताथ में pure oxygen निकलती है और जो किनारी के 6 hole बने हुए है देखिए चोटे-चोटे hole बने हुए 6 hole यह होते है neutral flame के लिए यह किनारी के hole में जो निकलती है वो निकलती है C2, S2 और O2 दोनों की मातरा बराबर रहती है क्योंकि neutral flame रहती है और beach के hole से निकलती है oxygen जो cutting करने का काम करती है और इस torch का size जो है किनारों के hole से नहीं लिया जाता है इस torch का size इसके beach के hole से लिया जाता है क्योंकि यह preheating torch नहीं है यह torch है cutting torch तो cutting कौन सा hole कर रहा है beach वाला hole कर रहा है लेकिन support कर रहा है किनारों के hole तो इस hole के इस torch का size जो है बीच के hole से लेती है यह question हमारा नहीं है nozzle का नाम बताना है तो इस nozzle का नाम है cutting torch का nozzle तो इस second answer right answer हो जाएगा next question किस torch में oxygen का control lever द्वारा होता है अभी अभी मैंने बताया है कि जो हमारी cutting torch होती है उसमें जो हमारा lever लगा होता है उससे हम oxygen को pressure दे के काट सकते हैं तो इसमें oxygen का control lever होता है इस torch का नाम होता है cutting torch first answer right answer हो जाएगा next question देखिए इसमें हमने आपको बताने के लिए अलग से slide add कर दिया है इसमें जो हमारी दो torch है बनी हुई है यह नीचे नमबर पर जो बनी हुई है इसके गर्दन से आप समझी 120 डिग्री में इसमें गर्दन है तो यह हमारी ब्रेजिंग torch और ऊपर बनी हुई इसमें 90 डिग्री पर गर्दन ब एक पाइप से oxygen आती है एक पाइप से acylene आती है दोनों को मिलाया जाता है यह बीच में mixing chamber होता है यह mixing chamber है देखिए बीच में इससे क्या होती है mixing chamber में इधर पर हमारी दोनों gas मिल जाती है और दोनों इस नोक से जलती भी निकलती है लेकिन इसमें oxygen को हम घटा बड़ा नहीं सकते हैं नेक्स question TIG और MIG में कौन सी gas का प्रयोग करते हैं कई वारी question confusion में आ गया है कि TIG MIG में तो TIG MIG में हम ऐसी gas का उप्योग करते हैं जो gas किसी से reaction नहीं करती है अक्री सीली gas होती है तो आरगन, helium, carbon dioxide तो इस सभी gas का उप्योग हम TIG MIG building में कर सकते हैं next, thermit welding में मिस्रण क्या होता है तो thermit welding एक हमारी रासानिक welding की विदी होती है जो मैं पिछले वीडियो में upload किया था कि थर्मिक welding किस welding में आएगी रासानिक किरिया होती है रासानिक किरिया में 3000 degree temperature उत्पन होता है इसमें लगबग एक question भी exam में आ सकता है तो क्या होता है इसमें? इसमें aluminium powder और iron रहता है, aluminium iron powder रहता है तो इसमें जो right answer है aluminium powder और iron anxiety दोनों रहते हैं इसका third answer right answer हो जाएगा ये दोनों जब मिलते हैं तो मिलने के बाद 3000 degree temperature उत्पन होता है और हमारा जो iron powder होता है इसका लोब पिगल करके उसे root gap में भर जाता है ज़्यादा तर rail की पटियों को जोडने के लिए thermit building का ही opioid किया जाता है तो दोस्त यह रहा है हमारे अभी तक theory के 20 question लेकिन अभी हमारा जो jumping वाला जो काम रहता है जो हमें jump करके fighting में ले जाएगा कौन ले जाएगा fighting में वो मैं बताने वाला हूँआपको 21 number question अंग्रेजी बढ़न माला में बाएं से 9 में अक्षर के बाएं 8 में अक्षर क्या होगा यह reasoning का हमारा question है यह reasoning के question हमें क्यों आना चाहिए क्योंकि theory में हम सब के बराबर में आ जाएगे लेकिन हमें jump करना है एक jump में fight करना है तो हमें और सारी question भी solve करना पड़ेंगे देखिए इसमें बाएं बाया से 9 में और बाएं 8 में तो दोनों में बाएं बाएं दे रहा है तो осबसे पहले धयान रखना है जो हमारा alpha bit हיות होता है अबिसी डियर आ उबहों jest ज тобой से रहता है यह हमारा रहता है इसे यह हमारा रहता है वाएं both जो इधर से जो रहता है ये हमारा रहता है दाएं। सबसे पहले तो ये बात याद रहें जी निको मालूम नहीं है अगर हम इस A8 तरफ से चलेंगी तो ये बाएं होगा और अगर J तरफ से चलेंगी तो दाएं होगा पहली बात दूसरी बात जब हमें एक торick बता रहा हूँ या आपको ध्यान से सुनिए वाएं वाएं देखे इस तर उपर नोमे में भी बाएं हैं ये ये भी बाएं हैं तो जब बाएं वाएं अर्था दोनों सेम हैं बाएं बाएं तो जब बाएं बाएं सेम हैं तो इसमें क्या होगा माइनस होगा जब बाएं दाए होगा वाएं और दाएं होगा तो प्लस होगा कैसे जिस तरीके से आफ समझे कि जब एक ही प्रकार का ग्रुप है तो उसमें फाइटिंग होगी तो दूसरे को हराने की कोसिस करेगा जैसे सेम सेम बच्चे हैं फिटर का बच्चा एक फिटर का बच्चा तो दोनों की फाइट दूसरे फिटर की बच्चे को हराने की कोसिस करेगा, क्यों क्योंकि वो उसकी seat को उसे लग रहा हुँ उसे लग रहा वो न ले ले ले, तो दोनों same quality के हैं, तो उसको same सी आद रखना है, बाएं, बाएं, तो जब बाएं, बाएं होंगी, तो माइनस होगी, अब बाएं दाए एक फिटर का बच्चा है, एक electrician का बच्चा, तो दोनों एक दूसरे से लड़ेंगे नहीं, क्यों क्योंकि फिटर की seat, फिटर को मिलेगी, electrician की seat, electrician को उनमें लड़ाई नहीं होगी, लेकिन बाएं बाएं हैं, तो उसमें लड़ाई हो जाएगी, अर्था माइनस हो जाए जो आपको एक नंबर दे के जाएगा, नेक्स कोश्चन 22, सही सब्द पहचानो, यह हिंदी का है, क्योंकि UPR VUNL में हिंदी आती है, तो इसमें आर्सीर बाद हमें समझना है, कि आसीर बाद कौन सा सही होगा, तो आप लगाई इसमें आंसर, इसमें कौन सा आसीर बाद सही ह आंसर है, तीसे नंबर में जो वा है, इसमें आर्सीर बाद लिखा हुगा है, जबकि आसीर बाद होता है, तो तीसर आंसर भी गलत है, चोते नंबर पे जो लिखा है, बिल्कु गलत लिखा हुगा है, तो इसलिए फर्स्ट आंसर हमारा कई लोग एकजाम में लगा देते है यह बाला लेकिन यह गलत है यह आरसी बात लिखा हुगा है सेकंड आंसर राइट आंसर नेक्स कुछन हम करते हैं किसी फिंड को 10 न्यूटन का बल लगा कर 20 मीटर दूरी तक विस्थापित किया जा है तो कारी की गढ़ना करें यह साइंस का कोशन है जो हमारी वर्क्सप एंड केंकुलिशन की साइंस होती है तो 10 न्यूटन का बल हमें लगाना है देखिए इसमें लिखा हुआ है 10 न्यूटन का बल यानि बल की जो वैलू है वो 10 न्यूटन है तो F कमान हमारा कितना है 10 न्यूटन और विस्थापन दूरी जो डिस्टेंस है वो है 20 मीटर तो देखिए डबलू डबलू बराबर होता है F into D कार बराबर बल गुणे विस्थापन तो इन दोनों काम गुणा करेंगे तो 200 आजाएगा तो 200 अब इसमें देखिए 200 न्यूटन भी है 200 जूल भी है और 200 अर्ग भी है क्योंकि 200 हमारा अंसर आया F into D किया कार बराबर बल गुणे विस्थापन तो 20 गुणे 10 किया लेकिन 200 में हमें अब एकाई तो एकाई हमें इसमें समझना पड़ेगी तो कार की जो हमारी एकाई होती है मीटर दिया है मीटर मतलब MKS सिस्टम चल रहा है तो MKS में जो हमारी कार की एकाई होती है वो होती है क्या जूल तो 200 जूल दिया गया है तो इसका अंसर सेक अंसर राइट अंसर हो जाएगा नेक्स को चनम करते हैं तीन गोले जिनकी तरज्याएं किरमसा 3 cm, 4 cm, 5 cm इन्हें पिगला कर एक बड़ा गोला बनाया गया यह कुश्ण जो है हमारे मैत का है इसमें तीन गोले थे एक की तरज्या 3 cm, एक की तरज्या 4 cm, एक की तरज्या 5 cm इन तीनों को हमने एक बट्टी में पिगला दियो बड़ा गुला बनाए तो उसको हम बॉल्यूम से लगाएंगे जो हमारा जब किसी चीज को पिगला जाता तो बॉल्यूम होता है तो बड़ा बॉल्यूम जो होगा V बरावर V1 प्लस V2 प्लस V3 इन तीनों बॉल्यूम को हमे 4×3 times pi rq वो अंगे भी लगेगा 4×3 times pi rq Čर लेकिन यह हमारा pi rq प्लस bok प्लस r2 कwhy r3 यह तीनों का q कर गें हम एड़ कर देंगे क्यों क्योंffe अभी अभी मैंने सूत्र बताया 4×3 … पाई यार क्यूब लेकिन बरावर के जो चार बटे तीन इधर का और चार बटे तीन इधर का और पाई से पाई सारे कट जाएंगे हम इनको क्यूब करके जोड़ेंगे तो तीन का क्यूब क्या होता है तीन का क्यूब 27 होता है चार का क्यूब 64 होता है और पांच का क्यूब 125 होता है लेकिन हम तीनों को जब जोड़ेंगे तो हमारा RQ की वैलू जो आएगी वो आएगी 216 दो सोला का जो हम क्यूब करेंगे क्योंकि क्यूब अठागे यदर क्यूब रूट लेंगे जह हम इसका तो छे आ जाएगा तो हमारा बड़े गोले का जो जी आया ब्यास रहेगा किरमसा तीनों को पिगलाने के बाद वो छे तो हम 6 cm निकल लगे आएगा तो इस तरीके से इस ट्रिक से हम कर सकते हैं और ये कोश्टन कई बार एकजाम में आ चुका है नेक्स कोश्टन राष्ट गान गाने का समय कितना होता है यह हमने एक जीकर का कोश्टन डाला है कई लोगों को ये मालूम नहीं रहता है तो सांसे मैंसे डरना नहीं है । अगर आप डरोगे तो आपको दिक्कत होगी अ इस लिए आप हमारे सारे वीडियो को देखिए और समझे इसी तरीके से आंगे यह में वीडियो अपलोड करूंगा तो आंगे की वीडियो देखने के लिए आप चाहूं तो हमारे चेनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब कर सकते हो और आपको वीडियो अगा अगा अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को सेर कर देना ताकि आपको फाइदा मिले के साथ आपके मितरों को भी इसका फाइदा मिले आज के लिए इतना ही ओके बार